Life Sciences से graduation करने के बाद आपके पास में बहुत सारी vacancies होती हैं government job के लिए लेकिन जरूरत इतनी है कि आपको पता कैसे चले कि किस department में किस government job की vacancies निकली हुई है उसके लिए इस वीडियो को आप आखिर तक जरूर देखिएगा और अगर नए आए है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना वेलकम टू चॉक टॉक टॉक टॉटोरियल्स और इस वीडियो में आज मैं आपको बहुत कुछ important चीज़े बताने वाला हूँ जैसे की government job का notification आपको कैसे मिले उसके बाद eligibility उन government jobs के लिए आप eligible है या नहीं है common syllabus क्या है उनका entrance exam देने के लिए salary कितनी होगी और आप इन सब चीज़ों को कैसे अपने mind में रखके एक guide तयार कर सकते हैं उस government job को पाने के लिए तो अगर आपने life sciences के किसी subject से graduation किया है जैसे की microbiology, biotechnology, zoology, botany वगेरा इन में से अगर आप किसी subject से graduate हैं तो आपके पास में बहुत अच्छी opportunities होती हैं government job के लिए तो मैंने अब से पहले भी एक video बनाया था career और scopes से related अगर नहीं देखा है तो चैनल के description में आपको link मिल जाएगा वहाँ से जाकर देख लीजिए आज के इस video का topic थोड़ा से different है सिर्फ government jobs के लिए life sciences students के लिए तो आज हम net jrf और उसके मिलने वाले पैसे के scholarship के बारे में बात नहीं करेंगे डारेक्ट बात पर आते हैं कि हमें government jobs के जो vacancies निकलती हैं किसी भी department में उसका notification कैसे मिले तो आपको एक बहुत simple सी चीज़ करनी है अपने google browser पर जाना है और search करना है सरकारी result.com जैसे कि आप यहाँ देख रहे होंगे इस तरह आप लिखकर सरकारी result.com सर्च करेंगे और आपके सामने जो website खुलेगी उसमें आप ध्यान से देखेंगे एक तरफ एक कॉलम नजर आएगा जिसमें आपको जितने भी latest government job vacancies होंगे उन सब की list मिलेगी इसको आपको देखना आना चाहिए देखने के लिए क्या जरूरत है आप सौचेंगे कि ये जितनी भी list है ये हमारे लिए नहीं है ये किसी दूसरी field के students के लिए है लेकिन ऐसा नहीं है इसमें हमारे field की jobs भी होती है life sciences students के लिए तो करना क्या है जब आप इस list को खौल लेंगे तो यहां पर कोई भी एक option जैसे कि मैं आपको बताओं यहां पर option नजर आ रहा होगा आपको BIS Various Post Online Form 2020 इसको आपको okay करना है जब यह page खुलके आपके सामने open होगा तो इसके बारे में जितनी भी जरूरी important information होगी वो आपको इस page पर नजर आ जाएगी जैसे कि इसकी post date कितनी है notification date क्या है admit card कौन सी date को आएगा exam date क्या है कितने कितने notification इस post से related आ चुके है वो सभी information आपको यहां बहुत easily मिल जाएगी उसके बाद आप यहां से easily इसका जो official notification है इस job का वो download कर सकते हैं ठीक है अब यह सब तो एक notification से related बात हो गई अब बात करते हैं कि इसमें हमारी post कौन सी है तो इसमें जब आप थोड़ा सा scroll करेंगे इसमें जितनी भी post के name है वो यहां पर given है उन post के name को आपको पढ़ना है जैसे कि यहां पर technical assistant lab का दिया हुआ है post और यहां पर eligibility में दी हुई है B.Sc. degree with subject chemistry, microbiology, physics, biotechnology, food technology, biochemistry मतलब यह सारी के सारी jobs जो है यह life sciences students के लिए हैं और इनका जो department है उसका नाम है Bureau of Indian standards इस तरह से जितनी भी यहां पर आप list देख रहे हैं इनको आपको open करना है post का name पढ़ना है और eligibility देखनी है इससे आपको पता चल जाएगा कि यह job की vacancies निकली हुई है यह life sciences students के लिए हैं या किसी दूसरे department के लिए हैं तो यह तो आपको हो गई notification की बात की आपको कैसे पता चले notification देखना आपने सीख लिया अब उसके बाद बात करते हैं eligibility की देखिए most of the government jobs में आपको मांगा जाता है graduation graduation आपकी eligibility है with minimum 55 to 60% of marks 55-60% marks के आपके हैं तो आप eligible हैं किसी भी government job के लिए उसके बाद कुछ jobs ऐसे होते हैं जिनमें salary थोड़ी ज़ादा होती है वहाँ पर आपसे थोड़ा experience मांगा जाता है या master degree मांगी जाती है master degree बहुत rare cases मांगी जाती है बाकी जितनी भी jobs हैं graduation के बाद आप सभी में eligible हैं ओके next thing is common syllabus देखिए हम life sciences के students हैं हमने जादा focus क्या होता है biology पे microbiology, biotechnology या फिर biochemistry इस तरह के subject math हमारी week होती है जो कि एक बहुत बड़ा drawback कह सकते हैं उसके लिए आपको करना क्या है कि आपको graduation में जब आपने admission लिया है या मान लीजे graduation last year भी है आपको धीरे धीरे थोड़ी general mathematics पढ़नी है general mathematics common syllabus है सभी तरह की jobs के लिए general mathematics, general reasoning और उसके बाद में current affairs और static gk जितनी भी gk है current affairs ये common syllabus है इसके बिना आप कोई भी government job का exam crack नहीं कर पाएंगे तो ये common syllabus की बात हो गई उसके बाद हम बात करते हैं salary की ये जितनी भी jobs होती है इस तरह की graduation के बाद में almost जो है group B category की होती है B category की तो इस B category से ये पता चलता है कि इनकी जो salary है approximately वो 40 से 50,000 starting होती है वो बाद में भढ़ती जाती है वो government का अलग criteria है ठीक है तो ये बात हो गई आपको notification कैसे मिलेगा आपको eligibility क्या है salary कितनी होगी किस तरह से आपको government job का पता लगाना है सरकारी result वेब साइट पे जाकर तो ये वीडियो अगर आपको पसंद आ गया हो तो like कर देना अपने दोस्तों के साथ share कर देना और subscribe करना मत बोलना शुक्रिए